हेलो बच्चों, मैं CANTERBURY BELLS SCHOOL लच्छीवाला से आपकी रंजीत कौर मैम। कक्षा 8 के हिंदी विषय में एनसीईआरटी द्वारा रचित पुस्तक भाग तीन वसंत के पाठ एक ध्वनि कविता का अध्ययन कराऊँगी। इस कविता में कवि ने प्रकृति की सहायता से मानव के मन की भावनाओं का वर्णन किया है कि प्रकृति से वह कितना कुछ त्याग करना सीख सकता है। तो हम बच्चों शुरू करते हैं। अभी ना होगा मेरा अंत, अभी अभी ही तो आया है मेरे वन में मृदुल वसंत, अभी ना होगा मेरा अंत। तो इसका भाव मैं आपको समझाती हूँ कि कवि कह रहे हैं कि उनका अंत अभी नहीं होगा। उनके जीवन में वसंत रूपी यौवन अभी अभी ही तो आया है। इन पंक्तियों में कवि छिपे हुए तरीके से कह रहे हैं कि उनका मन जोश और उत्साह से भरा हुआ है। जब तक वो अपने लक्ष्य को पा नहीं लेते, वो हार नहीं मानेंगे। हरे हरे ये पात, डालियाँ कलियाँ कोमल गात, मैं ही अपना स्वप्न मृदुल कर फेरूँगा निद्रित कलियों पर, जगा एक प्रत्यूष मनोहर। तो इसका अर्थ है बच्चों कि कवि ने हारे हुए और निराश लोगों को सोई हुई कलियाँ कहा है। जिस प्रकार सूरज के आ जाने से सभी पेड़ पौधे और कलियों में जान आ जाती है, ठीक उसी प्रकार निराला जी ने अपने प्रेरणा रूपी सूर्य से निराश लोगों के मन में उत्साह और उल्लास भरना चाहते हैं। इस तरह ध्वनि कविता में कवि सूर्यकांत त्रिपाठी जी जीवन से हार मान चुके लोगों को नया जीवन देना चाहते हैं। पुष्प पुष्प से तंद्रालस लालसा खींच लूँगा मैं, अपने नवजीवन का अमृत सहर्ष सींच दूँगा मैं। <clears throat> इन पंक्तियों में <clears throat> कवि वसंत रूपी उम्मीद बनकर सोए, अलसाए फूलों रूपी उदास लोगों से आलस और उदासी बाहर निकाल लेने की बात कर रहे हैं। वो इन सभी लोगों को नया जीवन देना चाहते हैं, इसीलिए उन्होंने कहा है कि मैं हर पुष्प से आलस और उदासी खींचकर उसमें नए जीवन का अमृत भर दूँगा। द्वार दिखा दूँगा फिर उनको, हैं मेरे वे जहाँ अनंत, अभी न होगा मेरा अंत। कवि कह रहे हैं कि अगर युवा पीढ़ी परिश्रम करेगी तो उन्हें उसे मनचाहा लक्ष्य मिलेगा और इस आनंद का भी कभी अंत नहीं होगा। इस प्रकार कवि कहते हैं, जब तक वो थके हारे लोगों और युवा पीढ़ी को सही राह दिखा नहीं देते, तब तक उनका अंत होना असंभव है। अब बच्चों, मैं आपको इसका सारांश बता रही हूँ, वो आपने कॉपी में लिखना है। इस और हाँ कि आपने इसकी कविता को भी लिखना है और इसकी पिक्चर को भी बनाना है। सारांश मैं पढ़कर बता रही हूँ, आपने इसको अपनी कॉपी में भी नोट करना है, जरूर ही करना है। तो सूर्यकांत त्रिपाठी निराला जी की कविता का सारांश। ध्वनि कविता में कवि ने प्रकृति का बहुत ही सुंदर और अद्भुत वर्णन किया है। इस कविता में उन्होंने प्रकृति की मदद से मानव के मन की भावनाओं को दर्शाया है। इस कविता में कवि निराला जी कह रहे हैं कि अभी तो उनके वसंत रूपी यौवन की शुरुआत ही हुई है, अभी उनका अंत नहीं होने वाला। प्रकृति के बारे में बताते हुए कवि कहते हैं कि हर तरफ हरियाली छाई है और पौधों पर खिली कलियाँ अभी तक सोई हुई हैं। कलियों के इशारे से यहाँ वो दुखी और परेशान लोगों की बात कर रहे हैं। आगे कविता में कवि कहते हैं कि वो सूरज को आसमान में से में ले आएँगे और इन सोई हुई कलियों को जगाएँगे।
अर्थात वो निराश और परेशान लोगों की ज़िंदगी को खुशियों और सुखों से भर देना चाहते हैं। इसके लिए वो अपनी खुशी और सुखों का दान करने हेतु भी तैयार हैं। कवि चाहते हैं कि दुनिया का हर इंसान सुखी रहे, इसीलिए ध्वनि कविता में कवि कहते हैं कि जब तक वो हर इंसान का दुख और उसकी पीड़ा दूर नहीं कर देंगे, तब तक उनका अंत नहीं होगा। तो बच्चों, ये तो बच्चों, ये तो थे आपके, आपका सारा, ध्वनि कविता का सारांश। अब मैं आपको इसके शब्द अर्थ करवा रही हूँ और पढ़ के भी बता रही हूँ, जो आपने इन्हें भी अपनी कॉपी में करना है। अंत, मृत्यु, समाप्त, मृदुल, कोमल, यानी स्वच्छ, कोमल, नाजुक, गात, शरीर, निद्रित, सोई हुई, प्रत्यूष, प्रभात या सुबह, तंद्रालस, नींद से भरा आलस, सहर्ष, तुरंत, अनंत, असीम, लालसा, अभिलाषा। पाठ खत्म होता है। उसके बाद जो बाकी अभ्यास कार्य है वह मैं अगले पार्ट पार्ट टू में आपको करवाऊँगी। धन्यवाद।